आपके पास nothing phone 2 है या कोई और phone है तो यहाँ पे default app change कहसे कर सकते हैं तो default app change करने के लिए आप जाएंगे setting पे इस टैप से option आएगा अब यहाँ पे आपको apps के option पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको default app पे क्लिक करना है और जैसे कि यहाँ पे यह Chrome browser है या फिर यहाँ पे आ change कर सकते हैं ठीक है और इसके बाद back कर लेंगे तो ऐसे करके आप जो भी default करना है वो set कर लेंगे default करने से फाइदा यह होता है कि हर चीज में उसी से ही आपका link वगरा open होता है browsing होती है जैसे कि दो तिन option मंगता है आप से वैसा नहीं आएगा तो ऐसे करके आप लगा चले मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार